कि ऑगधे आपका मेरे चननल पर आशा करता हुग है आप को सो होंगे दूरूस्ट होंगे दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि नरत्री से जो भी आप पोदा लाते हैं उसका पोलीबेक सूरक्चीत बाहर कैसे निकाले हमारा पोलीबेक दूरक्चीत रहे और पोदा भी जिससे हम पोली बेक को बाद में कटिंग लगाने और बीज ग्रो करने में कर सकें तो चलिए देखते हैं तो सबसे पहले आपको पोदे के उपरी हिस्से पर उंगलियों को इस तरह रखना है कि हमारी उंगलियों पोदे की मिट्टी पर रहें ध्यान रहे हमारी उं दोस्तों उसके बाद आप पोली बेक को उल्टा ये तरचा कर लें और दूसरे हास से हलका सधीरे जटका देते वापको केशना और ही देखिए कितनी आसानी से ये बाहर निकल जाता है अब हम इस पोली बेक को भी यूज कर सकते हो और हमारा पोदा भी सुरक्चित निकल गया दोस्तों मैं नर्स्री से जब भी फोदाल आता हूँ या खरीदता हूँ तो मैं इसी तरह निकालता हूँ प्लांट कभी भी मैंने काटके ठाबब निःड़के निकलने आप मैं रिपोतिंग करने जा रहा हूं जिसका मैंने कोखो बिद बनाए था कुछ दिन पहले तो उसका बेश्ट जो निकला था वो मैं से ड्रेनेज ऑप में लगाने वाला हूं जिस से कि हो सके पोर्ट का और मैं इसमें जो मेरा प्लांटे उसे रीपोर्ट करने वाला हूं यह जो मिट्टी तियार किये दोस्तों मैंने उसमें 50% मिट्टी लिए 30% सेंड और 20% कमपोश्ट का मिसरण है इसमें आप फंगी साइट पाउडर मिला सकते हैं कोई भी फंजी साइट पाउडर या नीम की खली मिला सकते हैं अगर वो नहीं आपके पास तो मिट्टी के साब से आप थोड़ी राक या हल्दी का यूच कर सकते हैं यह भी बढ़िया काम करती मिट्टी में दोस्तों अगर आपने इस तरह से कभी निकाला है पोली बेग बीना पोधे को नुक्सान पचाए बीना फाड़े या फिर आपको कोई दूसरा तरीका मालूम है इस तरह निकालने का तो कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों जो दोनों पोट आप देख रहे हैं इसको भी मैंने खुदी बनाया अपने हाथों से अब मैंने डांट है उसका प्राण तो रिपोर्ट कर दिया पिटूनिया का करना है दोस्तों मुझे नहीं लगता कि कोई इस तरीके से मेरा तरीका यूज करता होगा मैक्सिपा मुलब तो फाड की निकालते होंगे पोली देखो लेकिन आप इस तरीके से निकालेंगे तो बहुत ही आसानी से निकल जाएगा अगर आपने निकाला है कभी ऐसे तो कमेंट करके ज़रूर बता है दोस्तो वीडियो पसंद आये तो लाइक करिएगा बनना डिसलाइक करिएगा कोई बात नहीं कर दोस्तों आपने खिएग पिर्णास करिएगा कर दोस्तों करके लाएगा से निकल इसम चाहिएगा मैं जाएगा से जाएगा 97.1 एम चाहिएगा कोईगा कुछते है